हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोपहर का टाइम हो रहा है और सारे काम निपटाने के बाद ना मैं बैठी हूँ पालक तोड़ने के लिए, क्योंकि रात में ना हरा सब्ज़ी और साग आया था मार्केट से ख़रीद करके। तो मैं रात में भी इसे साफ़ नहीं कर पाई और सुबह में तो इतने सारे काम होते हैं कि इन सब चीज़ों पर ध्यान ही नहीं जाता है। और जब मैं स्थिर होती हूँ सारे काम निपटाने के बाद, तब मैं पालक को बैठ कर के आराम से तोड़ती हूँ। तो यहाँ पर पालक, धनिया पत्ता, हरा मिर्च रखी हूँ तोड़ने के लिए और बाकी के अभी हरा सब्ज़ी रखा हुआ है धोने के लिए। पहले मैं पालक को तोड़ लेती हूँ, उसके बाद से इकट्ठे साग सब्ज़ी सारे चीज़ों को अच्छे से धो लेंगे। गर्मी इतना ज़्यादा पड़ रहा है ना कि जो भी साग सब्ज़ी मार्केट से लाइए, वो लाने के बाद ना सूखने लग जा रहा है। मार्केट में तो ऐसे पानी छिड़क छिड़क करके हरा किए रहते हैं लोग, लेकिन जब घर पे आता है ना तो तुरंत मुरझाने लगता है। तो यहाँ पर मैं सारी सब्जियों को धोने लग गई हूँ। जो भी साग सब्ज़ी जो भी आया है मार्केट से, पहले मैं उसे धो लूँगी। और उसके बाद ना एक कॉटन के कपड़े को बिछा करके उस पर मैं सारी साग सब्जियों को रख दूँगी ताकि जो भी इसमें का पानी होगा ना, वो कॉटन के कपड़े में सोख लेगा। उससे ना कपड़े में जब पानी अच्छे से निकल जाता है ना, तब उसको मैं फ्रिज में रखती हूँ। बिना धुले हुए कोई भी चीज़ मैं फ्रिज में नहीं रखती हूँ, कोई भी साग सब्ज़ी बिना धुले हुए नहीं रखती हूँ। और यहाँ पर शिमला मिर्च और टमाटर है तो इसे भी मैं धो ले रही हूँ। तो सारे साग सब्जियों को धोने के बाद ही मैं फ्रिज में रखती हूँ। और बिना साग सब्ज़ी धुले अगर फ्रिज में रख देते हैं ना तो फ्रिज भी गंदा हो जाता है, देखने में अच्छा भी नहीं रहता है। और अगर हम धो करके रखते हैं ना तो सिर्फ़ निकाल करके बनाना रहता है तो इसीलिए हमारे लिए ये काम जो है आसान हो जाता है। सब्जियों को धोने के बाद ना कॉटन के कपड़े पर डाल दी हूँ और ऊपर से उसे मैं ढक दी हूँ। और आजकल ना मेरे मोबाइल में पता नहीं क्या हो गया है कि जब भी मैं वीडियो शूट कर रही हूँ ना तो बीच में कट जा रहा है और अपने आप ही वीडियो डिलीट हो जा रहा है। तो वीडियो में इसे भी मैं कैप्चर की थी, जो कॉटन के कपड़े पे मैं सब्जियों को सूखने के लिए रख रही थी, लेकिन पता नहीं अपने आप ही वीडियो कट गया और डिलीट हो गया तो इस वजह से इसमें नहीं दिख रहा है। तो पता नहीं मेरे मोबाइल में क्या हो गया है कि वीडियो अपने आप डिलीट हो जा रहा है और यहाँ पर न मैं हैंड वाश को डब्बे में भर रही हूँ क्योंकि मेरा हैंड वाश वाला डब्बा जो है खाली हो गया है तो इसे मैं भर कर के रख दे रही हूँ। और मेरा डिश वाश भी ख़त्म हो गया था तो उसे भी मैं भर ली हूँ। तो दोनों को भर करके और मैं रख दी हूँ और उसके बाद मैं बैठ गई हूँ पालक काटने के लिए, क्योंकि रात के खाने में ना आलू और पालक का सब्ज़ी बनाना है तो इसीलिए मैं डिनर का तैयारी अभी से शुरू कर दी हूँ। और अभी पाँच बज रहा है, पाँच बजे से मैं अपना रात के खाने का तैयारी करना शुरू कर देती हूँ। ये मेरा रोज़ का काम होता है। और पालक को काट ली हूँ, अब मैं आलू काटूँगी तो वही मैं बेटा से बोली थी कि आलू लेकर के आओ। पालक तो धुला हुआ है, लेकिन आलू तो धुला हुआ नहीं होता है तो इसलिए मैं पालक को पहले काट करके हटा दे रही हूँ। उसके बाद से मैं आलू काटना शुरू करूँगी। सब्ज़ी काट करके ना तुरंत मैं छौंक लगा दी हूँ, क्योंकि आज न मुझे मार्केट जाना है शाम से तो इसीलिए मैं जल्दी खाना तैयार कर ले रही हूँ, क्योंकि जब कहीं जाना रहता है ना तो आने के बाद खाना बनाने का मन नहीं करता है तो इसीलिए मैं फटाफट खाना बना रही हूँ। और यहाँ पर न मेरा नमक ख़त्म हो गया है तो जब भी नमक ख़त्म हो जाता है ना तो मैं जार को पहले धो देती हूँ, उसके बाद से दोबारा मैं इसमें नमक रखती हूँ। तो जार को मैं धो करके सूखने के लिए रख दी थी और जार जब सूख गया है तो इसमें मैं नमक को भर दे रही हूँ। बच्चों का स्कूल खुल गया है तो सारे बुक कॉपी नए लेकर के आना पड़ेगा, तो इसीलिए हम लोग को मार्केट जाना है बुक कॉपी लाने के लिए। और शाम के सात बजे हम लोग जाएंगे तो आते आते आठ नौ बज ही जाएगा। तो और कहीं से आने के बाद ना खाना बनाने का मन नहीं करता है, मन जो है थक जाता है, तो इसीलिए मैं सोची कि सब्ज़ी बना करके रख दूँगी और आटा गूँथ करके रख दूँगी, आने के बाद सिर्फ रोटी बनाना रहेगा। तो यहाँ पर मेरा चाय भी बन गया है, चाय को छान ले रही हूँ। और पहले मैं पालक को सब आलू में डाल दे रही हूँ, उसके बाद मैं बैठ करके आराम से चाय पीऊँगी, क्योंकि पालक को डाल दूँगी ना तो पालक से पानी छोड़ता है, तो इसलिए सब्ज़ी नीचे से जलने का चांस भी नहीं रहेगा और सब्ज़ी धीरे धीरे पकता रहेगा। तब तक मैं अपना चाय भी फिनिश कर लूँगी। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आराम से बैठ कर के पहले चाय पी लेती हूँ। और यहाँ पर बच्चों लोग का मस्ती चल रहा है तो यहाँ पर ये बोल रही है कि मम्मी मुझे डाइट पे रहना है, ये ये चीज़ मुझे नहीं खाना है। वही मैं बता रही हूँ कि क्या क्या चीज़ नहीं खाओगी, हमें पता है। और यहीं पर हम लोग का हँसी मजाक चल रहा है। चाय पीने के बाद ना मैं कपड़े समेटने के लिए बाहर आ गई हूँ, क्योंकि यहाँ पर मैं कपड़े डाली थी सुबह में सूखने के लिए। तो आजकल मेरा कपड़ा जो है यहीं पे सूख जा रहा है, छत पे नहीं डालना पड़ रहा है। सारे कपड़े को मैं एक एक करके यहीं पे डाल देती हूँ और ये धीरे धीरे हवा से भी सूख जाता है। तो सुबह में थोड़ा बहुत धूप आती है यहाँ पे, लेकिन बाद में धूप यहाँ से हट जाती है, लेकिन फिर भी कपड़ा जो है सूख जाता है। सारे कपड़े को उठा करके मैं इकट्ठे रख दूँगी और जब टाइम मिलेगा तब मैं बैठ करके इसे फोल्ड करूँगी। तो अभी तो इसे फोल्ड नहीं करना है क्योंकि अभी बहुत सारा काम है। तो पहले मैं सारे काम को निपटाऊँगी, उसके बाद जब आराम से बैठूँगी ना तो उस टाइम मैं कपड़े को फोल्ड कर लेती हूँ। और उसके बाद मैं किचन में आ गई। किचन में आने के बाद मैं आटा वगैरह गूँथी। और ये वाला वीडियो ना मेरा दूसरे दिन शाम का वीडियो है। पूरे दिन मैं वीडियो नहीं बनाई और मार्केट से आने के बाद मैं इतनी थक गई थी कि वीडियो बनाने का मन ही नहीं किया। तो उस टाइम भी मैं वीडियो नहीं बनाई और उसके बाद पूरे दिन मैं वीडियो नहीं बनाई। शाम से मैं वीडियो बनाना शुरू की हूँ और इस टाइम मैं आई हूँ चाय बनाने के लिए, तो मैं सोची कि थोड़ा बहुत शूट कर लेती हूँ। दूध ठंडा हो गया है तो सोची कि इसे मैं फ्रिज में रख दूँ ताकि मलाई जो है इकट्ठा हो जाएगा। मलाई मोटा पड़ जाता है तो निकालने में घी आसान रहता है, अच्छा से घी निकल जाता है। तो वहीं मैं दूध को रख दी हूँ ठंडा होने के लिए और यहाँ पर मैं बना रही हूँ अपने लिए चाय। और इस टाइम मेरा शाम का चाय बन रहा है। और वैसे तो मैं दो टाइम ही चाय पीती हूँ, एक सुबह में पीती हूँ और एक शाम में पीती हूँ। और ठंड का मौसम था तो दोपहर में मैं कॉफ़ी पीती थी, लेकिन अब मैं छोड़ दी हूँ। जब गर्मी पड़ने लगा है ना तब से मैं छोड़ दी हूँ दोपहर का पीना। तो सुबह में और एक शाम को पीती हूँ। लेकिन पता नहीं जब मुझे किसी भी बात की अगर टेंशन होती है ना तो मुझे बहुत चाय पीने का मन करता है। उस दिन तो मैं लगभग तीन से चार बार मैं चाय पी लेती हूँ। लगता है कि कितना मैं चाय पीऊँ जब मुझे टेंशन होता है तो। पता नहीं मेरे साथ ही होता है कि और भी लोगों के साथ होता है, लेकिन मेरे साथ ही होता है। मैं कई बार इस चीज़ को नोटिस की हूँ। अब मैं चाय लेकर के आ गई हूँ बच्चों के रूम में। यहीं पर बैठ कर के मैं चाय पीऊँगी और यहाँ पर बच्चे भी बैठे हैं। कोई पढ़ रहा है, कोई सो करके उठा है, सब कोई अपने अपने कामों में लगा हुआ है। तो यहीं पर बैठ कर के मैं भी चाय पीऊँगी।
और उसके बाद मैं किचन में जाऊँगी अपना काम निपटाने के लिए, क्योंकि इतना ही देर का हम मेरे पास टाइम रहता है बैठ कर के चाय पीने के लिए, उसके बाद मैं खाना बनाने चली जाऊँगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।